मंदिर क्या होता है? जहां आप जाके घंटी बजाते हैं, दर्शन करते हैं, माथा टेकते हैं, प्रसाद ग्रहण करते हैं, आ जाते हैं, बस काम खत्म, या कुछ और इससे ज्यादा? ये तो मंदिर की बहुत बाहरी तल है, मंदिर का एक भीतरी तल होता है। किसी भी मंदिर में जब डेटी का प्राण प्रतिष्ठा कर दी जाती है, डेटी मतलब उस भगवान की, शिव का मंदिर है तो जब शिव की प्राण प्रतिष्ठा, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं कॉन्सेक्रेशन, जब कर दी जाती है और अगर उसको कोई योगी करें, कोई ऋषि करें उस प्राण प्रतिष्ठा को, तो मंदिर एक ऊर्जा क्षेत्र की तरह काम करता है। जैसे दिन में बाहर जाते हो आप तो सूर्य की किरणें तो सभी जगह है ना, मगर बचपन में स्कूल में एक एक्सपेरिमेंट किया था हमने, वो एक मैग्नीफाइंग ग्लास लिया, सूर्य की किरणों से एक पेपर को जलाया। किस किस ने जलाया था? सभी शरारती बैठे हैं यहाँ, सुनील जी। ये टीचर ने बोला था मत जलाना, आग लग जाएगी, इन सब ने जलाया है। मगर ये एक्सपेरिमेंट बड़ा महत्वपूर्ण है। ये एक्सपेरिमेंट ये दिखाया कि कुछ ऐसी विधियां हैं जिससे आप सारी ऊर्जा को एकत्रित करके एक बिंदु पे सीमित कर सकते हो, एक बिंदु पे ला सकते हो, और उस बिंदु पे अगर ऊर्जा आ गई तो उसका लाभ उठाया जा सकता है। मंदिर वो वैज्ञानिक फील्ड है, ऊर्जा का, शक्ति का, वाइब्रेशन का। मंदिर वो ऊर्जा का क्षेत्र है जहां आप सिर्फ घंटी बजाने, माथा टेकने, प्रसाद ग्रहण करने नहीं जाते। इसके अलावा जिस भी डेटी पे वो मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई होती है, उस डेटी के गुणों की ऊर्जा, मैं फिर से दोहराता हूं, उस डेटी के गुणों की ऊर्जा उस मंदिर में विद्यमान हो जाती है। अब जब आप उस मंदिर में जाएंगे, वहां आंख मूंद कर ध्यान करेंगे या प्रार्थना करेंगे, वही ऊर्जा आपके भीतर की ऊर्जा को भी संवेदनशील करेगी। It will impact your energy. वही वाइब्रेशन आपकी वाइब्रेशन को आके मिलने वाली है। इसको हम यौगिक भाषा में आभा मंडल भी बोलते हैं। आभा मंडल शब्द सुना है, the aura around your body. जब आप उस क्षेत्र में जाते हो तो आपका आभा मंडल, उस मंदिर की ऊर्जा का आभा मंडल आपस में मिलते हैं। इस मिलने से उन वैल्यूज की कुछ छवि, वैल्यूज जो वो मंदिर दिखा रहा है, जिन वैल्यूज पे उस मंदिर का कॉन्सेक्रेशन हुआ है, वो उस वैल्यूज की कुछ ऊर्जा आपके आभा मंडल में प्रवेश कर जाती है। अब आपने जाने अनजाने, कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली, उस ऊर्जा को ग्रहण कर लिया, वो आपकी चेतना को संवेदन कर दिया उस ऊर्जा ने किसी तल पर। इसलिए मंदिर को बनाने की आवश्यकता है। इसलिए वहां स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल नहीं बन सकता, क्योंकि अगर सिविलाइजेशन को आगे चलाना है तो सिविलाइजेशन कैसे चलेगी आगे? मैंने बोला अंतर्मुखी मूल्यों से ही सिविलाइजेशन आगे चलेगी, अदरवाइज खत्म हो जाएगी 2-3 हजार साल में। और भारत की सिविलाइजेशन नहीं खत्म हुई क्योंकि अंतर्मुखी मूल्यों पे चल रही थी।
अब ये अंतर्मुखी मूल्यों का विस्तार कैसे होगा? बात समझ रहे हैं आप, कनेक्शन समझ पा रहे हैं? अब ये अंतर्मुखी मूल्यों का विस्तार कैसे होगा? किताब के माध्यम से हो सकता है, बट किताब की लाइफ छोटी है, 50 साल में कीड़ा लग जाता है उसको, पेपर नष्ट हो जाता है। लाइफ छोटी है, किताब के माध्यम से भी होता है, गुरु के माध्यम से भी इन मूल्यों का विस्तार होता है, बट गुरु भी तो ह्यूमन फॉर्म में है। आयु 70, 60, 80, विवेकानंद हुए तो 40 से भी कम। तो ये सिविलाइजेशनल वैल्यूज आगे कैसे बढ़ेंगी? हमें ऐसे स्थानों को निर्माण करना होगा जहां वो ऊर्जा 1000 वर्ष तक तो कम से कम रह सके, कम से कम 1000 वर्ष तक।